जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर सब सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel study trick point में। दोस्तों देखिए, आप लोग आ, मुझे जो है कमेंट करते हैं तो मैं हमेशा कमेंट को पढ़ता हूं कि आप लोग को कहां पे दिक्कतें आ रही है, ठीक है। उसके बाद मैं उस टॉपिक को लेकर आप लोग को हर एक जानकारी देता हूं, क्योंकि देखिए मैं रिप्लाई नहीं कर पाता हूं, ये बात सही है, क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं और दोस्तों इतना कमेंट का रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि ड्यूटी भी रहती है। फिर आप लोग के लिए दोस्तों नोट्स भी बनाता हूँ कि कहाँ पर आप लोग को दिक्कत हो रही है और कहाँ पर इसका मैं सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करा सकूँ। तो इस चीज़ों के बारे में काम करने में थोड़ा सा वक्त लग जाता है, जिसके कारण दोस्तों मैं रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, ठीक है। इसके लिए बहुत बहुत सॉरी। हाँ, यहाँ पे दोस्तों जैसे कि आप लोग लगातार कमेंट कर रहे थे, बहुत सारे बच्चों को CHEST में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आज हम लोग थोड़ा सा बारीकी से इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, ठीक है। वीडियो को थोड़ा सा लंबा होगा तो आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखने का कोशिश करिएगा, ताकि क्योंकि ये आप ही के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं कि मैं कहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ। देखिए यहाँ पे अगर मैं CHEST की बात करूँ तो जैसे कि अभी हम लोग उत्पाद सिपाही को लेकर चल रहे हैं, तो उत्पाद सिपाही में आपका जो CHEST है इसमें एक्सपेंड करने का तो कोई बात ही नहीं है, इसलिए इसमें ज़्यादा घबराने वाली कोई बात है नहीं। हाँ, अगर आपको वहाँ पे CHEST की नपाई होता, मान के चलिए कि जो S C S T candidate है उनका कितना है, तो 79 सेंटीमीटर दिया गया है CHEST, ठीक है। तो 79 सेंटीमीटर CHEST की जब आप लोग की नपाई होगा, तो अगर आपका 79 सेंटीमीटर वो कहाँ से नापेंगे, तो इस जगह से वो लोग नापते हैं, ठीक है, इस इस एरिया से, ठीक है, इस एरिया से वो लोग फीता को इस प्रकार से लगा के नापेंगे। तो यहाँ पे अगर आपका 79 सेंटीमीटर हो जाता है CHEST, तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको वहाँ पे क्वालिफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। हाँ, 79 से अगर कम होगा तो फिर आपको वहाँ पे Disqualify कर देगा। ऐसा नहीं कि आपका फिर ना पाएगा और फिर बोलेगा कि 5 सेंटीमीटर फुलाना है, क्योंकि जो आपका नोटिफिकेशन जारी किया है उत्पाद सिपाही का, उसमें उन्होंने ये चीज़ नहीं कहा है कि आपको 5 सेंटीमीटर फुला के दिखाना, ठीक है। यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि उन्होंने सिर्फ कहा कि आपका जो CHEST है वो सेवेंटी सेंटीमीटर होना चाहिए। मैं जनरल कैंडिडेट की बात करूँ तो जनरल कैंडिडेट का कितना दिया है, तो 81 सेंटीमीटर, ठीक है। तो आप लोग को घबराने की दिक्कत ही नहीं है, आप लोग का CHEST कितना लेगा, सिर्फ 81 सेंटीमीटर, ठीक है। आपका यहाँ से नपाई करेगा 81 सेंटीमीटर हो जाएगा। फिर आपको ये नहीं कहा, कहा जाएगा कि आप लोग 5 सेंटीमीटर और फुला के दिखाइए, तो क्योंकि नोटिफिकेशन में उन्होंने वो चीज़ दिया ही नहीं, तो वो चीज़ वहाँ पर वो लोग रिक्वायर्ड करेंगे ही नहीं आपको कि आप लोग जो है यहाँ पे 5 सेंटीमीटर और फुला के दिखाइए, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों, बहुत सारे बच्चे ये कमेंट कर रहे हैं कि सर हमारा CHEST जो है वो बन नहीं रहा है, या फिर इसमें दोस्तों हमको क्या क्या करना चाहिए। दोस्तों ज़्यादा इधर उधर की बातें नहीं करूंगा, जो एक देसी जुगाड़ है उस तरीके का बातें करूंगा, क्योंकि हम लोग भी दोस्तों गांव घर में दौड़े हैं, खेत खलियान में दौड़े हैं, ग्राउंड में दौड़े हैं, तो हम लोग किस प्रकार से एक वैसा CHEST बनाते थे ताकि हमको सिर्फ ज़्यादा बॉडी बिल्डर तो बनना है नहीं, हमें सिर्फ क्या करना है कि एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना है, ठीक है। कभी भी हम लोग अगर बहाली में जाते हैं तो हमें उस बहाली से रिलेटेड हम किस प्रकार से वहाँ पर पास करेंगे वो सारी चीज़ें हमें ध्यान देना है, ठीक है। हमें बॉडी बिल्डर बनना नहीं, एक नॉर्मल फिटनेस लेवल रखना है ताकि हम CHEST में वहाँ पर बाहर ना हो जाए, ठीक है। चलिए अब हम लोग दोस्तों CHEST के बारे में बारीकी से जानते हैं। देखिए CHEST में बहुत सारे लड़के छटते हैं, ये बात सही है। अगर आप लोग एसएससी जीडी में जाइएगा तो वहाँ पे बारीक से बारीक दोस्तों आपका यहाँ पे थोड़ा सा भी घटेगा आपको Disqualify कर देगा, ठीक है। उसके बाद पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाना होता है, अगर आप तीन चार सेंटीमीटर फुला पाए, पाँच सेंटीमीटर नहीं, तो वहाँ पे आपको Disqualify कर देगा। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट पे यहाँ पे उत्पाद सिपाही में ऐसा कुछ भी नहीं दिया है। चलिए दोस्तों, अब हम लोग थोड़ा सा पिछले वैकेंसी की बात करते हैं। 2015 में जब झारखंड पुलिस की वैकेंसी निकली थी उस टाइम की, तो जैसे ही दोस्तों उस टाइम क्या हुआ था कि हम लोग रनिंग देखे, जस्ट हम लोग रनिंग हम लोग का कंप्लीट हुआ था, हम लोग ग्राउंड में बैठे हुए थे और हम लोग को दोस्तों वहाँ पे चेस्ट वगैरह की नपाई हो रहा था। तो जैसे ही दोस्तों हम लोग चेस्ट की नपाई वहाँ पे देख रहे थे, तो जिसका एक नॉर्मल चेस्ट है, ठीक है, मान के चलिए कोई एसटी कैंडिडेट का लड़का है या फिर कोई जनरल का कैंडिडेट का लड़का है, अगर उनका जो आ, कहा गया है कि जनरल के लिए 81 दिया गया है और जो S T S C S T है उनके लिए 79 सेंटीमीटर दिया गया है, तो अगर उनसे थोड़ा सा कम हो रहा है, मान के चलिए कि 79 दिया है तो मान के चलिए किसी का 78 हो रहा है, किसी का 77 हो रहा है, वो किसका होता है जो बहुत ज़्यादा पतले लड़के हैं उनका मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। हाँ, जिसका 81 दिया गया है अगर उनका भी नहीं पूरा रहा तो ऐसे में क्या करता है कि आपको थोड़ा सा बोले कि जाओ तुरंत थोड़ा सा पानी उनी पियो थोड़ा सा और तुरंत आओ फिर से नपाई करो। वो लोग वहाँ से बाहर करने के बारे में नहीं सोचता है दोस्तों, क्योंकि वो लोग जानता है कि आप लोग इतना मेहनत करके रनिंग को पास किए हैं तो चेस्ट में बाहर नहीं करते जल्दी। आपको एक बार और हो सकता है पानी वानी पीने का, हाँ बहुत ज़्यादा अगर हरामी रहे वहाँ पर कि जो लोग आपका चेस्ट का नपाई करेंगे वो लोग बहुत अगर बदमाश रहे, बहुत ज़्यादा खड़ूस रहे, तो ही आपको बोले कि नहीं चलो जाओ, Disqualify कर दिया जाता है। लेकिन वहाँ पे ऐसा होता नहीं है। अधिकतर तो मैंने दोस्तों देखा है कि वहाँ पे ऐसा कोई रहता है नहीं। यहाँ पे जितने भी रहते हैं वो लोग सपोर्टेड होते हैं। मैं बार बार ये चीज़ बताता हूँ आपको कि सपोर्टेड रहते हैं। हाँ, एक आध सेंटीमीटर घटता है तो तुरंत बोलते हैं कि थोड़ा सा पुशअप वुशअप मारो, पानी पियो, तुरंत एक बार खड़ा हो जाओ, ना पाओ। तो उस प्रकार से वो लोग किसी भी हालत में दोस्तों करने की कोशिश करते हैं कि लड़का Disqualify ना हो, क्वालिफाई करने का प्रयास करते हैं। फिर एक और कन्फ्यूज़न था, बहुत सारे जिनका वेट ज़्यादा था या फिर जिनका चेस्ट, क्योंकि वेट ज़्यादा है तो उनको हेल्दी करंट बॉडी थोड़ा सा लूज होता है तो चेस्ट ज़्यादा हो जाता है, तो वो वो सब बच्चों को भी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आप लोग का 81 रखा गया है, आप लोग का अगर 85, 87, 90 भी हो जाएगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपका ज़्यादा जितना भी हो सकता है उससे कोई दिक्कत है नहीं। वेट वहाँ पर नपाता नहीं, वेट से कोई मतलब नहीं था, अधिकतर वेट वाला भी गया है और नॉर्मल वेट वाला भी गया है। जो जो रिक्वायर्ड वो लोग रखता है बस वो वहाँ पे मांगा जाता है, ठीक है। चलिए दोस्तों, अब हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं कि आप लोग जो है गांव घर में जो रहते हैं किस प्रकार से अपना चेस्ट पे काम कर सकते हैं, ठीक, किस प्रकार से जब आप लोग बहाली में जाइएगा तो चेस्ट में बाहर नहीं हो पाइएगा। चेस्ट को दोस्तों बनाने के लिए दो चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। पहला चीज़ है कि आपका एक्सरसाइज, चेस्ट से रिलेटेड जितना अधिकतर हो सके एक्सरसाइज, और दूसरा है आपका डाइट, ठीक है, आपको खाना में क्या खाना है। अगर आप लोग ये दो चीज़ें मेंटेन करके चलिएगा तो आपका चेस्ट में कभी आप लोग बाहर नहीं होइएगा, ठीक है। तो दो चीज़ों के बारे में सबसे पहले बात करते हैं चेस्ट के बारे में, ठीक है। तो चेस्ट के बारे में आपको क्या-क्या वर्कआउट करना है वो चीज़ सबसे पहले जान लेते हैं, उसके बाद हम लोग डाइट पे चलेंगे, ठीक है। तो बात करते हैं सबसे पहले तो नॉर्मल पुशअप, जैसे कि आप लोग यहाँ पे इमेज पे देख सकते हैं, ठीक है। एक नॉर्मल पुशअप जिस प्रकार से आपको आप लोग लगाते हैं उसी प्रकार से आपको नॉर्मल पुशअप्स लगाने हैं, ठीक है। आपको हमेशा जब भी आप मारिएगा तो इस प्रकार से सीधा रखिएगा, ना कि ऐसा रखिएगा, ना कि ऐसा रखिएगा, ठीक है। जब भी पुशअप मारिएगा हाथ एकदम स्ट्रेट होना चाहिए आपका, और बॉडी को धीरे धीरे, यानी ये ऐसा मत करिएगा दोस्तों, आप लोग बहुत बार देखें कि जो लोग चेस्ट मारते हैं सोचते हैं कि मैं ज़्यादा मार दूंगा तो आ, मैं किसी से आगे निकल जाऊंगा, क्योंकि आप लोग जब ग्रुप में जाते हैं दौड़ने के लिए तो कभी-कभी आप लोग देखें कि अगर आप लोग पाँच लड़के या दस लड़के एक साथ जाते हैं तो कंपटीशन हो जाता है कि चलो कौन कितना ज़्यादा चेस्ट पुशअप जो है मार सकता है ऐसा वगैरह। तो वो सब चीज़ों पे ध्यान नहीं देना। आपको चेस्ट बनाना तो आपको क्या करना है, एक सही तरीके से करना है चीज़ों को, ठीक है। आपको पुशअप मारना है तो हाथ को एकदम सीधा रखिएगा, ठीक है, और बॉडी को वहाँ पे ज़मीन में टच करने का कोशिश करिए, टच करिएगा और धीरे धीरे, ठीक है। आप दस मारिए, पंद्रह मारिए, ज़्यादा मारने की ज़रूरत नहीं, दस या पंद्रह जितना हो सकता है उतना मारिए। टारगेट रखिएगा कि अगर आप लोग शुरुआत कर रहे हैं तो दस का टारगेट, फिर पाँच पाँच बढ़ाते जाइएगा, पंद्रह फिर बीस, और ऐसा नहीं कि तेज़ी में, सिर्फ धीरे धीरे, ठीक है। एक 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 पुशअप को मारने में आपको कम से कम दो या एक सेकंड का वक्त लगना चाहिए। डाउन जाइएगा, उसके बाद आराम से उठिएगा, फिर जाइएगा, फिर आराम से, ऐसा नहीं कि बहुत ही फास्ट फास्ट, ठीक है, धीरे धीरे करिएगा तो फिर आपको चेस्ट में वहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको हेल्पफुल होगा, ठीक है। आपका चेस्ट वहाँ बनने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगा, ठीक है। ये तो हो गई नॉर्मल पुशअप की बात। अब दूसरा आते हैं दोस्तों इंक्लाइन पुशअप। इंक्लाइन पुशअप में क्या है, जैसे ही आपका ये नॉर्मल पुशअप ख़त्म हो जाता है, फिर ऐसे आप लोग सांस लीजिए एक बार, फिर टहलिए थर्टी सेकंड के लिए, उसके बाद इंक्लाइन पुशअप मारिए। इंक्लाइन पुशअप क्या होता है दोस्तों, आप लोग इमेज पे यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। आपको एक दीवार लेना है, ठीक है, यहाँ पे दीवार को इस प्रकार से मजबूती से पकड़ना है, थोड़ा सा अपने हाथों को इंक्लाइन रखना है, ठीक है, और वहाँ पे डाउन जाना है, ठीक है, डाउन जाना है, अप जाना है। आप लोग यहाँ पे इमेज पे देख सकते हैं। तो ये भी दोस्तों बहुत ही कारगर होता है क्योंकि ज़्यादा वक्त नहीं लेना। आप लोग नॉर्मल पुशअप को ख़त्म करिएगा, थर्टी थर्टी सेकंड का गैप लीजिएगा बीच में, या फिर मुश्किल से दोस्तों लीजिएगा तो एक मिनट, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक है, एक मिनट का वक्त लीजिएगा और फिर आपको ये पुशअप्स करने हैं, इंक्लाइन पुशअप, ठीक है। चलिए दोस्तों अब हम लोग तीसरे एक्सरसाइज के बारे में बात करते हैं। तीसरा जो दोस्तों एक्सरसाइज है वो है दोस्तों वाइड आर्म पुशअप, ठीक है। यहाँ पे आप लोग इमेज में देख सकते हैं। इसमें आपको दोस्तों क्या करना पड़ता है कि आपके हाथों को, ठीक है, सीधा रखते हुए ज़मीन पर यहाँ पे थोड़ा सा वाइड रखना है, ठीक है, हमेशा वाइड रखने का कोशिश करिएगा। वाइड इस प्रकार से रखिएगा ताकि आप लोग जब पुशअप मारिएगा तो आपको यहाँ पे आपको लगना चाहिए कि हाँ मेरा ये चीज़ खिंचा रहा है, ठीक है। पुशअप मारिएगा तो यहाँ पे देखिएगा कि ये चीज़ हमारा बहुत ज़्यादा खिंचाना चाहिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपका जो ये लेंथ है, ये लेंथ पे आपका इफेक्ट पड़ेगा और ये लेंथ आपका बढ़ेगा, इंक्रीज करने में आपको ज़्यादा बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी, ठीक है। तो देखिए हम लोग जिम वगैरह तो जा नहीं सकते क्योंकि हम लोग गाँव घर के लड़के हैं, तो हम लोग जिम वगैरह जाते हैं नहीं, हम लोग जो भी मेहनत करते हैं अपना फील्ड में मेहनत करते हैं, तो इसीलिए हमें फील्ड में ही अपने चेस्ट को बनाना है, ठीक है। तो आप लोग को क्या करना है कि वाइड आर्म, वाइड आर्म वाला मैंने बताया कि वाइड आर्म इस प्रकार से हाथों को रखना, सीधा रखना है और ज़मीन पे यहाँ पे जिस प्रकार से इमेज पे आप लोग देख सकते हैं बस वही चीज़ आपको करना है वहाँ पे अपने घर में, ठीक है, जहाँ पे आप लोग रनिंग करते हैं। रनिंग के बाद ये जितने भी एक्सरसाइज करिएगा दोस्तों, ऐसा ना कि आप लोग रनिंग मत करिए, बॉडी को जितने भी एक्सरसाइज है बॉडी को गर्म करने के बाद ही आपको ये सारी एक्सरसाइज करनी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि बॉडी गर्म नहीं हुआ और आप लोग एक्सरसाइज करते जा रहे हैं, ऐसे में आपका नर्स खिंचा जाएगा और फिर दूसरा दिन आप लोग एक्सरसाइज नहीं कर पाइएगा। तो वाइड आर्म पुशअप में आपका ये जो इंक्रीज करने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, ठीक है। इसलिए वाइड आर्म पुशअप मारने का बहुत ज़्यादा प्रयास करिएगा। तो वाइड आर्म पुशअप को क्या करना है कि आपको धीरे धीरे बढ़ते जाना है और धीरे धीरे डाउन एकदम स्लोली और फिर अप, फिर डाउन, फिर स्लोली। जब आप अप करिएगा तो धीरे धीरे, ऐसा नहीं कि बहुत फास्ट फास्ट। चेस्ट को बनाने के लिए आपको चेस्ट से रिलेटेड जितनी भी एक्सरसाइज है वो धीरे धीरे करनी है, फास्ट एकदम ही नहीं करना है, ठीक है। दूसरों को मत देखिएगा, सिर्फ खुद को आपको पास करना है, खुद को नौकरी लेनी है तो खुद को देखते हुए चलिएगा, ठीक है। तो तीसरा हमारा एक्सरसाइज ये हो गया। चलिए दोस्तों, अब हम लोग जो चौथा एक्सरसाइज है चेस्ट को बनाने में उसके ऊपर बात करते हैं। ये है दोस्तों स्पाइडरमैन पुशअप, ठीक है। इसका स्पाइडरमैन पुशअप क्यों नाम दिया गया है, क्योंकि जिस प्रकार से दोस्तों स्पाइडरमैन एक पैर को आगे बढ़ाते हुए इस प्रकार से दीवार पर चढ़ते जाता है, इसी कारण से इसका नाम क्या पड़ा है, स्पाइडरमैन पुशअप। स्पाइडरमैन पुशअप को करने से क्या होता है दोस्तों, ये जो आपका कर्व है, ठीक है, ये वाला जो हमारे लोग का कर्व है एक, ठीक है, तो ये कर्व को बनाने में, इस चीज़ इस चीज़ को दोस्तों निखारने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है ये वाइड ये स्पाइडरमैन पुशअप, ठीक है। तो वाइड स्पाइडरमैन पुशअप को करने के लिए क्या करना चाहिए, जिस प्रकार से हम लोग इमेज पे देख रहे हैं, आप जब पुशअप्स लगाइएगा तो आपका जो एक पैर होगा, ठीक है दोस्तों, क्योंकि फील्ड में जाता हूँ तो कोई वहाँ पर रहता नहीं, इसीलिए वहाँ पर दोस्तों वीडियो बना के नहीं दिखा सकता, इसीलिए यहाँ पर बता रहा हूँ, यहाँ पर इमेज पर आप लोग देख सकते हैं। तो वाइड एंड पुशअप में क्या है, जब आप लोग जाते हैं, ठीक है, नीचे जाते हैं तो आपका जो एक पैर है, ठीक है, आपका मान के चलिए ये पैर है, तो आपको एक पैर को इस प्रकार से मोड़ लेना है, ठीक है, इस प्रकार से मोड़ लेना है और एक पैर आपका सीधा रहेगा, बिल्कुल आपका एक पैर इस प्रकार से स्ट्रेट रहेगा और एक पैर आपका मुड़ा हुआ रहेगा, ठीक है। और फिर डाउन जाइएगा, फिर अप करिएगा तो आपका पहले तो बाएँ वाला पैर मोड़ दीजिए, ठीक है, बाएँ वाला पैर मोड़ के जब आप अप करिएगा तो फिर वो बाएँ वाला पैर सीधा कर लीजिएगा, फिर दाहिने वाला पैर को जब आप लोग डाउन जाइएगा तो फिर मोड़ लीजिएगा, उसके बाद फिर डाउन जाइएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपको दस का सेट लगाना है, ठीक है। इसमें आप लोग ज़्यादा पुशअप नहीं मार सकते हैं क्योंकि ये एक टफ पुशअप है, ठीक है। तो इसमें आपको दस दस का सेट करके हो सके तो दो या तीन बार ट्राई करना है, ठीक है। इसमें आपका ये जो कर्व है ये इसे बनने में आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग पांचवें एक्सरसाइज के बारे में बात करते हैं। पांचवा आपको एक्सरसाइज क्या है कि डिक्लाइन पुशअप। डिक्लाइन पुशअप में आपको क्या करना है कि आपको कोई भी एक दीवार है, उस दीवार पे दोनों पैरों को अपने चढ़ा देना है और आपका बॉडी किस प्रकार इस प्रकार से डाउन रहेगा, ठीक है। आपको दोनों हाथों को नीचे रखना है, जैसे कि आप लोग घर में भी प्रैक्टिस करते होंगे इस प्रकार का पुशअप। तो इस प्रकार के पुशअप से क्या होगा, आपका जो ये पूरा भाग है, ठीक है, ये पूरे भाग को निखारने में वो बहुत ज़्यादा मददगार होता है, क्योंकि आप लोग पूरा वेट वहाँ पे बहुत ज़्यादा वेट लगता है। वो पुशअप भी एक टफ पुशअप में आता है, आप लोग ज़्यादा वहाँ पे प्रैक्टिस नहीं कर, तो इसका भी कोशिश करिए कि दस दस का एक सेट बनाने का, ठीक है। दस दस पुशअप करिएगा इस प्रकार से डिक्लाइन पुशअप और फिर रेस्ट दीजिएगा आपको थर्टी या एक मिनट का, और फिर पुशअप लगाइएगा। तो दो सेट रखिएगा, ठीक है। हर एक पुशअप को रोज़ करने का प्रयास करिएगा कि एक एक कम से कम हो सके दोस्तों एक एक सेट करके भी करिए, लेकिन ये जितने भी पुशअप है रोज़ करिए, इससे आपका चेस्ट जो है हमेशा दोस्तों मैं बताता हूँ कि ये निखर के जरूर आएगा, ठीक है। इसलिए ज़रूरी है कि इन चीज़ों को फॉलो करिएगा तभी आपका चेस्ट, जो भी लड़के लोग बता रहे हैं कि सर मेरा चेस्ट नहीं बन रहा, तो अगर आप लोग ये चीज़ें फॉलो करिएगा ना जब आप लोग घर में दौड़ते हैं तो आपका चेस्ट ज़रूर बनेगा, ठीक है। हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ दोस्तों ये बनेगा, क्योंकि इसी प्रकार से दोस्तों हम लोग भी बहाली गए हैं तो हम लोग का भी जैसे आप लोग देख सकते हैं कि जो चेस्ट है वो एक नॉर्मल चेस्ट है, ठीक है। तो लेकिन हम लोग भी कभी नहीं बाहर हुए हैं बहाली में, क्योंकि हम लोग का चेस्ट ऑलरेडी बना हुआ है। तो ये किस चीज़ से हम लोग बनाए हैं, यही नॉर्मल जो पुशअप से इसी चीज़ से दोस्तों हम लोग भी बनाए, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा आपको तो बॉडी बिल्डर बनना है नहीं, सिर्फ बहाली से हमको किस प्रकार से वहाँ से पास होके आना है वो चीज़ पे ध्यान देना है, ठीक है। चलिए ये हो गया दोस्तों पांचवा। छठा जो दोस्तों हमारा एक्सरसाइज है चेस्ट को बनाने में वो है चेस्ट स्ट्रेच, ठीक है। चेस्ट को किस प्रकार से आप लोग स्ट्रेचिंग करिएगा कि आपका चेस्ट जो है और निखर के आएगा। ये जो आप लोग का ये जो हड्डी है हम लोग का, ये हड्डी पूरी तरीके से इस प्रकार से दोस्तों पूरे पीछे चला जाएगा। आप लोग देखिएगा ये जो पुशअप करिएगा तो ये हमारा जो हड्डी है ये पूरी तरीके से पीछे चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ये जो एक्सरसाइज है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे इमेज पे कि किस प्रकार से करना है। आपको क्या करना है कि दो, जैसे कहाँ पे भी ये आप लोग ग्राउंड में अगर अच्छा ग्राउंड होगा तो वहाँ पे बना हुआ रहता है, जैसे कि हम लोग को वहाँ पे डीवीसी का ग्राउंड, तो डीवीसी ग्राउंड में वो चीज़ बना हुआ है, ठीक है। इस प्रकार से दो खंभा होता है, उसको इस प्रकार से हम लोग को पकड़ते हैं और पकड़ने के बाद क्या करते हैं, आगे पीछे जाते हैं, आगे पीछे इस प्रकार से जाते हैं। इससे क्या होगा, हमारा चेस्ट इस प्रकार से धकेल के हम लोग पीछे लेके जाते हैं। इससे ये चीज़ जो है हमारा हड्डी काफ़ी यहाँ पे पीछे की ओर भागता है और हमें चेस्ट को बनाने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है, ठीक है। ये थी दोस्तों चेस्ट से रिलेटेड कुछ एक्सरसाइज जिसको करके आप लोग जो है अपना चेस्ट को बना सकते हैं। और आप लोग बनाने के बाद देखिएगा कि बहाली पे जाइएगा तो कभी भी आप लोग बहाली में वहाँ पे बाहर नहीं होइएगा, हमेशा वहाँ पे क्वालिफाई होके आइएगा। खास करके चेस्ट में तो आप लोग कभी नहीं छड़िएगा। अगर ये एक्सरसाइज जो है अगर आप लोग रनिंग करने जाते हैं तो कंटिन्यू अगर इन्हें फॉलो करते हैं, ठीक है। चलिए अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि आपको खाना क्या खाना है। मैंने हमेशा से बताया कि आप हम लोग देसी लड़के हैं, ठीक है, गांव घर के लड़के हैं, तो ज़्यादा हम लोग को प्रोटीन वाली चीज़ें मिलती हैं। बटर वगैरह खरीदने के लिए हमारे पास उतने पैसे होते नहीं है जब हम लोग बेरोजगार होते हैं, ठीक है। आप लोग को क्या करना है, जैसे कि नॉर्मल चना, ठीक है, आप लोग का जो कच्चा बादाम होता है, कच्चा बादाम में दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रोटीन रहता है, तो कच्चा बादाम का सेवन करिए, आप लोग भिंगा के रखिए और फिर सुबह जाके खाइए, तो कच्चा बादाम आप लोग ले सकते हैं। और उसके बाद गुड़ जैसे साथ में, उसके बाद मिल्क, ठीक है। आपको ज़्यादा कुछ खाने की ज़रूरत नहीं है, जो दैनिक जीवन में हम लोग खाते हैं वही चीज़ खानी है। आपको सिर्फ क्या करना है कि जो चना वगैरह है, चना, गुड़ और जो बादाम, कच्चा बादाम है, किशमिश, काजू अगर मिला सकते हैं तो उसमें मिला लीजिएगा। वो सुबह आप लोग खाइए, कम से कम दोस्तों कोशिश करिएगा सौ डेढ़ सौ ग्राम खाने का। वो आपको हेल्थ को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा, क्योंकि वो प्रोटीन से भरपूर रहता है, क्योंकि वो एक तरह का दाल रहता है दोस्तों, और वो दाल जो है उसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में रहता है, तो वो हमारे चेस्ट के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद करेगा। दूसरा जिसको ऊपर आपको ध्यान देना है कि आप लोग जब खाना खाते हैं, ठीक है, तो खाना खाते हैं तो आपका जो दाल मिलता है, ठीक है, घर में जो दाल मिलता है वो दाल आप एक कटोरा में हमेशा से ज़्यादा करके लीजिए, ठीक है। खाना खाते वक्त दाल एकदम भरपूर एक कटोरा में पूरा फूल लीजिए और वो दाल पी जाइए, ठीक है। खाना खाने के बाद वो दाल पी जाइए, वो उससे भी बहुत ज़्यादा आपको प्रोटीन मिलेगा, ठीक है। तीसरा जो चीज़ करना क्या है आपको कि एक गिलास दूध, एक गिलास दूध का सेवन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप लोग रनिंग करिएगा, आप लोग एक्सरसाइज वगैरह करिएगा, इतने दिन भर की जो मेहनत होती है तो उसमें दूध बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। मैं हमेशा से अपने वीडियो में बताता हूँ कि एक गिलास दूध का सेवन आप लोग जितने भी अभी जितने भी मेहनत कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। उसमें कैल्शियम वगैरह बहुत ज़्यादा रहती है, तो आपको जो है आपकी बॉडी को निखारने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, तो इसलिए एक गिलास दूध का सेवन ज़रूर करिए, ठीक है। तो यही चीज़ें आपको करनी है, बाकी जो नॉर्मल आप लोग खाना खाते हैं दिन में वही सब खाना खाइए, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। यही कुछ पॉइंट्स है दोस्तों जिसे मुझे आप लोग को बताना था, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा आप लोग को परेशानी हो रही थी।
एक चीज़ और बताऊंगा दोस्तों, देखिए मैं हमेशा से बताता हूँ कि आप लोग हस्तमैथुन से दूर रहिए। अगर आपको अपना चेस्ट बनाना है, अपना बॉडी को निखारना है, तो हस्तमैथुन से दूर रहने का प्रयास करिएगा, ठीक है। और दो दूसरा नंबर जैसे कि नाइटफॉल होता है, तो मैंने एक वीडियो भी बनाया था इसके ऊपर, लेकिन यहाँ पे जो है यूट्यूब ने उस पर स्ट्राइक लगा दिया, जिसके कारण जो है मुझे वो वीडियो जो है डिलीट करना पड़ा। वैसा कुछ था नहीं, परंतु वहाँ पर पता नहीं यूट्यूब ने क्यों उस पर स्ट्राइक लगा दिया, क्योंकि एडल्ट में उसको ला दिया था, इसलिए वो वीडियो मुझे डिलीट करना पड़ा, ठीक है। तो कोशिश करिएगा इन सब चीज़ों से दूर रहने का, ठीक है। और इससे रिलेटेड बहुत सारी आपको वीडियो यूट्यूब पे ऑलरेडी मिल जाएगा, तो जितनी हो सके ये चीज़ें से दूर रहिएगा तो आपका चेस्ट भी निखरेगा, बॉडी भी निखरेगा और आपका देखिए मानसिकता भी एक अच्छा बनेगा, ठीक है, और आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी हाई रहेगा। तो चलिए दोस्तों, यही सब सारी चीज़ें थी जो कि आप लोग के कमेंट के कारण मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा था कि आप लोग को इस चीज़ से मदद मिल सके, ठीक है। I hope दोस्तों ये वीडियो आपके काम की होगी। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।